Welcome back to computer teaching career by Rakhi Chaubey. आज के इस blood relation में हम लोग पजल फॉर्म का क्वेश्चंस करेंगे। दिस जो पजल फॉर्म का क्वेश्चन है, this one is very important for KVS EMRS, क्योंकि जो सेंट्रल लेवल की एग्जाम्स होते हैं उसमें थोड़ा हाई लेवल का रीजनिंग आता है और उस हाई लेवल में ये पजल फॉर्म आता है, ठीक है। बेसिकली यदि आप किसी स्टेट मतलब एस्टेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, किसी स्टेट टीचिंग की, तो वहाँ पे कम दिखेंगे, लेकिन अगर यदि आप सेंट्रल में मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वहाँ पे उस रीजनिंग में आपको जनरली KVS, EMRS या फिर dsssb में चूंकि हाई लेवल की रीजनिंग आती है तो यहाँ पे आपको डेफिनेटली पजल फॉर्म के क्वेश्चन सीधा सीधा आता है, ठीक है। तो ये सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, सीधा सीधा इससे क्वेश्चन आता है और बहुत इंटरेस्टिंग होता है क्योंकि इसमें बहुत कुछ आपको नया सीखने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सी क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पे आ रहा है, you can read. A is the husband of B. सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट है वो कि आपको फैमिली ट्री बनाना है इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग। तो देखो A is the husband of B and C, यानी कि ए हस्बैंड है, देखो ए क्या है, हस्बैंड है, ए बना दो C, A husband of B and C. आपको एक में नहीं पढ़ना है, ए हस्बैंड नहीं हो सकता बी और सी दोनों का, तो ये अलग अलग सेंटेंस है, इसको ध्यान में रखना है, ठीक है। A is the husband of B, यानी कि ए हस्बैंड है किसका, तो देखो अब हस्बैंड वाइफ का रिलेशन है तो क्लियर था कि किससे रिप्रेजेंट करेंगे अपन, इक्वल से, इक्वल टू से। और ए मेल है, मतलब ए हस्बैंड है, मेल है, तो जाहिर सी बात है बी क्या होगी, फीमेल, यानी कि आप एफ से रिप्रेजेंट कर लो इसे। डिपेंड करता है, आप माइनस से भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, कई लोग स्क्वायर और सर्कल से भी कर सकते हैं, तो it depends on you. Okay, now C is the son of A. C क्या है, सन है किसका, ए का, यानी कि सी भी मेल है, क्लियर है। Now D and E are the children of F. D और ई चिल्ड्रन है एफ का। थोड़ी देर के लिए रोको इसे, क्यों, क्योंकि एफ की अभी कनेक्टिविटी नहीं आई है अपने डायग्राम ट्री में। F who is the daughter in law of A and B. See यहाँ पे यदि आपको हु दिख रहा है तो यहाँ पे हु किसके लिए यूज हो रहा है, एफ। Who means जो, देखो हिंदी में जो होगा और who home, इससे कनेक्टिविटी हो या जो जिसका उसका, तो जस्ट पहले वाले की बात हो रही होती है, उससे जो जस्ट पहले आएगा। ये मैंने फर्स्ट क्लास में हर एक चीज क्लियर किया था, आप प्लेलिस्ट चेक करो, वहां से आपको दिख जाएगा, ठीक है। हु किसके लिए बात हो रहा है यहाँ पे, एफ के लिए। एफ डॉटर इन लॉ है ए एंड बी का, तो सी ए एंड बी कौन है यहाँ पे, देखो ए एंड बी और ए एंड बी का डॉटर इन लॉ यानी कि बहू। अब देखो बेटा और बेटे की जो वाइफ होगी, वाइफ कौन है यहाँ पे, एफ, यानी कि ये फीमेल है, ये ए एंड बी की बहू है, ठीक है, क्लियर हो गया। नाउ अब देखो एफ वाला जो अपन ने ब्रेक किया था यहाँ पे, D and E are the children of F, यानी कि एफ की चिल्ड्रन है, ये दो बच्चे हैं, कौन है, देखो डी है एंड ई है, ओके डन। अब डी एंड ई का जेंडर क्लियर नहीं है यहाँ पे, ठीक है। Next, what is the relation between C and F. अब देखो ये रहा, सी एंड एफ के बीच क्या रिलेशन है, ठीक है, what is the relation between C and F, ये पूछ रहा है सी एंड एफ के बीच रिलेशन क्या होगा। Now C, C and F के बीच क्या रिलेशन होगा ये आपको कहाँ से पता चलेगा, D and E are the children of F, clear. Who now see, इस क्वेश्चन में एक चीज जो मिसिंग है वो यहाँ पे देखो, यदि आप ध्यान से देखोगे तो अगर अपन ने ये केस लिया जहाँ पे एफ इसकी वाइफ है, क्योंकि कहीं भी एक चीज क्लियर नहीं है कि इसका जो है वो एकलौता बेटा है, सी जो है वो ए एंड बी का ओनली सन है। देखो यहाँ पे B and C, C is son of A, ठीक है भाई, सी बेटा है ए का, ठीक है, सी जो है वो लड़का है ए का, बट कहीं भी ये मेंशन नहीं है कि सी इकलौता बेटा है ए का। तो जो ये कह रहा है ना यहाँ पे कि F who is the daughter in law of A and B, A और बी की वाइफ, सॉरी बहू है कौन, एफ। एक केस तो आपका ये भी बन सकता है सिनेरियो, ठीक है, यदि आप ये अपना एजम्पशन है। दूसरा सिनेरियो ये भी तो हो सकता है ना कि मान लो ए और बी हस्बैंड एंड वाइफ है, ये था, सी इसका बेटा है, ठीक है भाई, ये भी क्लियर हो गया। दूसरा सिनेरियो आपका ये भी हो सकता है कि ये जो एफ बहू है, ठीक है, एफ जो बहू है वो इसका ना होके इसका कोई भाई होगा और उसकी वाइफ हो एफ, ये भी तो हो सकता है ना, क्योंकि इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कहीं भी क्लियर नहीं है कि सी क्या है, इकलौता बेटा है ए का। अब एफ के दो बच्चे होंगे यहाँ पे, ई, डी और ई, है ना, डी और ई, तो ये भी एक केस बन सकता है यहाँ पे। अब इसमें क्या करना है आपको, सी क्वेश्चन देखो ऊपर ही दे रहा था instruction, read the given question and decide which of the following option is additionally required to answer the question. यानी कि इन ऑप्शंस में से आपको एक लाइन ऐसा पिक करना है जो आपको ऐड करना है इस क्वेश्चन में, ताकि आप आंसर इजीली निकाल पाओ, है ना। ये तो ये क्या रहा है कि एडिशनली आपको इन ऑप्शंस में से कौन सा लाइन है जो आपको जोड़ना है कहाँ पे क्वेश्चन में, ठीक है। तो यही तो लाइन जोड़ना है। यदि यहाँ पे अपन जोड़ दें सी क्या है ओनली सन हो जाएगा, तो फिर सी की वाइफ हो गई एफ और एफ के दो बच्चे हो गए, तो ये क्लियर हो जाएगा कि सी और एफ हस्बैंड वाइफ है, यहाँ से तो क्लियर हो जाएगा। बट यदि अगर अपन इसने मेंशन ही नहीं किया है ना ओनली सन है, तो फिर ये सिनेरियो भी तो हो सकता है, जरूरी नहीं है यही हो। अब देखो ऑप्शंस में ये आपको दिख रहा है C is the only son of his parents, है ना, तो ऑप्शन सी राइट है यहाँ पे, यहाँ पे ओनली सन जो है अपन ऐड कर सकते हैं। ओके, तो इस तरीके का भी क्वेश्चन आता है, इस लेवल की भी रीजनिंग आपको दिखेगी सेंट्रल एग्जाम्स में, इसलिए आपको इस लेवल पे, अब ये तो इजी सा था, चलो अब इसे करके देखो यहाँ पे क्या है, आपको बहुत सारी चीजें अभी सीखने को मिलेगी, मजा आ जाएगा। This one is very important, ये केवीएस में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, ये केवी में आया हुआ क्वेश्चन है, तो इसको प्रैक्टिस करते हैं। See in a family there are two father, two mother, one sister, one brother, two daughter. Hindi में मैंने इसलिए नहीं लिखा क्योंकि डेफिनेटली हर कोई कन्वर्ट कर लेंगे इसे। एक फैमिली में दो पिता हैं, यानी कि दो फादर है। अब सी ये आप खुद को एज्यूम कर लो एक बार, तो क्या है, दो फादर है, यानी एक तो ये फादर हो गए मेल, और इसके भी पापा आप ले लो एक बार, ठीक है, मेल, तो दो फै-, दो मेल तो हो गए, यानी दो फादर हो गए, ठीक है। अब क्या कह रहा है ये टू मदर, अब जाहिर सी बात है दो पापा है तो दो मम्मी है, इनकी वाइफ बना देते हैं अपन, ठीक है, इनकी क्या करते हैं वाइफ बना देते हैं।
ये रही इनकी वाइफ हो गई, अब इसकी भी वाइफ हो गई, क्लियर है। दो मम्मी भी हो गई, दो पापा भी हो गए। नाउ वन सिस्टर, ये क्या कह रहा है, एक बहन है। अब देखो यहाँ पे ये जो है इसका जेंडर क्लियर नहीं है अभी, ठीक है। अब कह रहा है एक बहन है, तो या तो आप इसकी बहन बना लो या इसकी बना लो, किसी की भी बहन बना सकते हैं। तो अपन क्या करते हैं, इसकी बहन बना देते हैं एक बार। ये आपको एजम्पशन खेलना होता है, यहाँ पे पजल नेम ही है, आपको खुद से सॉल्व करना होता है, एज्यूम करना होता है। तो देखो यहाँ पे एक बार इसकी एम की ये जो है ना इसकी बहन बना लेते हैं। एक काम करते हैं अपन नेमिंग कर देते हैं इनकी, ठीक है, तो हेल्प हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। A B C D, B की सिस्टर बना देते हैं अपन किसको, ई को, ठीक है। बी की सिस्टर बना दिए किसको, ई को, यानी कि ये फीमेल है क्योंकि बहन ही तो कह रहा है ना ये, हाँ। वन ब्रदर, फिर क्या है देखो टू डॉटर डॉटर्स, यानी कि दो बेटी है इस फैमिली में। ये जो फैमिली ट्री बना रहे हैं ना अपन, इसमें दो बेटी है। अब देखो दो बेटी, तो ये अगर इसकी बहन है, देखो बी की सिस्टर यदि ई है, सी की बेटी ई हो गई ऑटोमेटिक, है ना, सी की बेटी तो हुई, बी की बहन है तो सी की बेटी हो गई है। दो सिस्टर बनाना है तो एक तो ये हो गया, दूसरा आप क्या करो, दूसरा आप क्या कर सकते हो, इसकी सिस्टर बना देते हैं अपन, ठीक है, इसकी सिस्टर बना देते हैं, इसकी सिस्टर बना दिए मान लो, सपोज करो इसका भी हम लोग अपन सिस्टर बना दिए, एफ मान के चलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ो, क्या है वन मदर इन लॉ, एक मदर इन लॉ है। तो देखो डी की बात करो, यदि आप डी को देखो ध्यान से तो डी का हस्बैंड बी और बी के पापा सी, सी की मम्मी ये, तो डी के लिए मदर इन लॉ हो गई ना ये, इसको नेमिंग कर दो आप जी, तो डी की मदर इन लॉ जी हो गई, तो एक मदर इन लॉ भी हो गया अपना, ठीक है। Now one daughter in law, एक डॉटर इन लॉ, तो भाई जी की यदि मदर इन लॉ, डी की मदर इन लॉ जी है तो जी की डॉटर इन लॉ हो गई डी, यानी कि बहू हो गई, ये सास है ये बहू हो गई, clear. Now two sister in law, अब सी ये चीज ध्यान रखना है आपको, दो सिस्टर इन लॉ कह रहा है अब ये, देखो सिस्टर इन लॉ मतलब ये देखो डी के हस्बैंड की बहन ई हो गई, तो यहाँ पे ये चीज क्लियर हो गया आपका कि ये ई, ई की सिस्टर इन लॉ कौन हो गया, डी। अब सिंपल सा है, ये इसकी ननद है। अब देखो भाई के वाइफ की को, को भी तो अपन सिस्टर इन लॉ ही कहेंगे ना, भाई के वाइफ को भी तो, भाभी को भी सिस्टर इन लॉ कह सकते हैं। तो यहाँ पे ई के लिए भी सेम जिस, जिस तरीके से ई के लिए डी है उसी तरीके से डी के लिए ई है सिस्टर इन लॉ, है ना। तो दो सिस्टर इन लॉ भी हो गया आपके पास, डन। नाउ वन सन, एक बेटा है, ठीक है, एक बेटा है, तो देखो सी के लिए बी बेटा है, है ना, सी के लिए बी क्या है, बेटा है, तो ये भी क्लियर हो गया। नाउ वन ग्रैंड डॉटर, देखो एक ग्रैंड डॉटर है, ग्रैंड डॉटर यानी सी के लिए एफ मान सकते हैं अपन, ग्रैंड डॉटर है, ठीक है, सी के लिए ग्रैंड डॉटर है, बट देखो यहाँ पे अभी इसका जेंडर क्लियर नहीं हुआ, अपन को ये ध्यान रखना है, ठीक है, ए का जेंडर क्लियर नहीं है। तो इस डायग्राम के अकॉर्डिंग यदि आप सी को, एफ को मान लो ग्रैंड डॉटर सी का, ठीक है, अब क्या कह रहा है, वन ग्रैंड मदर, फिर एफ की ग्रैंड मदर जी हो गई ना, दादी। अब एक, एक भी एक्स्ट्रा नहीं है, यानी कि ए अपना एक्स्ट्रा है यहाँ पे, देख लो ए एक्स्ट्रा आ रहा है ना, तो आप क्या करो इस एफ को ए में शिफ्ट कर दो, इसको ही फीमेल बना देते हैं अपन। देखो ए को ध्यान से देखो, इसको ही फीमेल बना देते हैं क्योंकि ए तो एक्स्ट्रा आ रहा था, ए का जेंडर नहीं क्लियर है, तो अब इसको ही फीमेल बना दो आप। देखो इसके लिए ये हो गए ग्रैंड फादर और ये एक ग्रैंड फादर था और वन ग्रैंड मदर, तो जी ए के लिए जी ग्रैंड मदर हो गई, क्लियर है। और एक ही ग्रैंड डॉटर है, ये ध्यान रखना था, इसलिए नीचे अपन दो नहीं बना सकते। जैसे ही इसने कहा ना एक ग्रैंड डॉटर है तो नीचे फीमेल तो एक ही होगा, भले बेशक यहाँ पे मेल हो सकता था, बट इसने ऐसा कुछ मेंशन है नहीं मेल का, इसलिए अपन ने यहाँ से एफ को हटा दिया। क्लियर, एक बार रिपीट कर लो इसे। देखो फैमिली में दो फादर्स हैं, ठीक है, क्लियर करो इसे एक बार ध्यान से, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इस क्वेश्चन से, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और सीधा सीधा केबी में आया हुआ ये क्वेश्चन है, ठीक है। See there are two fathers, दो पिता हैं, ठीक है, तो देखो ए के लिए एक बी फादर हो गया और एक सी फादर हो गए, ये क्लियर है। नाउ क्या कह रहा है ये, टू मदर्स, तो इसकी वाइफ हो गई एक जी और डी, ये दोनों दो माँ हो गई। फिर क्या है, वन सिस्टर, एक ही बहन है, तो बी के लिए अपन ने क्या किया, ई को सिस्टर बना दिया। वन ब्रदर, भाई भी एक ही है, तो देखो ई के लिए बी भाई हो गया है ना, ई के लिए बी भाई हो गया इसका। नाउ टू डॉटर्स, दो बेटी हैं इस फैमिली में, तो देखो सी के लिए एक तो ई डॉटर हो गई और बी के लिए ए डॉटर हो गई, है ना। Now one mother in law, देखो डी के लिए जी मदर इन लॉ है and one daughter in law, तो जी के लिए फिर डी क्या है, डॉटर इन लॉ, बहू हो गई। टू सिस्टर इन लॉ, तो देखो ई के लिए डी था सिस्टर इन लॉ और डी के लिए ई, ठीक है। नाउ वन सन, एक, एक बेटा है, तो बी के लिए देखो बेटा एक ही है, इस पूरे फैमिली में बेटा एक ही है, ये ध्यान रखना आपको, इसलिए अब बी का यहाँ पे ए का कोई भाई नहीं बन सकता क्योंकि इस फैमिली में एक ही बेटा है। यदि आप यहाँ पे भी बना देते मेल तो नहीं मैच करेगा ना, दो बेटा हो गया और आपको क्या रखना है, एक ही बेटा रखना है इस फैमिली में, इसलिए आपको क्या करना होगा, सी का सन कौन है यहाँ पे, बी है। Clear. Now see one grand daughter, देखो ग्रैंड डॉटर कौन हो गई, ए, और ए के ग्रैंड फादर सी और फिर जी ग्रैंड मदर। क्लियर है। अब क्या पूछ रहा है ये सी क्वेश्चन, अब है ये है, ये फैमिली ट्री आपका बन गया, दिस, ये फैमिली ट्री वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना होगा, इसी से आपको क्वेश्चन का आंसर मिलेगा। What is the minimum possible number of persons in the family, यानी कि फैमिली में मिनिमम कम से कम कितने लोग हो सकते हैं इसमें, तो काउंट कर लो ना इसे कितने हो सकते हैं। See one two three four five and six, ठीक है, तो option D is right here, ठीक है, ऑप्शन डी राइट है, छह लोग हैं यहाँ पे।
बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, काफी कुछ इससे आपको सीखने को मिला है और सेम इसी लेवल के क्वेश्चंस आपको एग्जाम्स में सीधा सीधा दिखता है, ठीक है। चलो अब इसी तरीके के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे। Now P is the father of R, ठीक है, पी क्या है, फादर है आर का। इस क्वेश्चन को देखिए, इसे सॉल्व करते हैं एक बार, फैमिली ट्री बनाते हैं, सिंपल है। P is the father of R, यानी कि अब क्या कह रहा है ये, पी फादर है किसका, आर का, यानी फादर है तो ये चीज क्लियर है कि ये क्या है, मेल है। But R is not his son. देखो यहाँ पे बहुत ध्यान देने वाला बात है, ये क्या कह रहा है इसने, but R is not his son. भाई ये क्या बात हो गई, पी पिता है यानी कि आर उसका बेटा है, बेटी है, जो भी, बट are क्या है, बेटा नहीं है। तो सिंपल सी बात है भाई, बेटा नहीं है तो ये क्या हो गई, बेटी हो गई, है ना, फीमेल हो गई, लड़का नहीं है तो लड़की हो गई। Now T is daughter of R. अब टी क्या है, डॉटर है किसकी, आर की। तो चलो बना लो, टी डॉटर है, डॉटर यानी कि फीमेल है आर की, done. U is wife of P, U wife है किसकी, पी की, तो इसको भी बना लिया हमने U wife. Q is the brother of R, Q brother है किसका, आर का, तो चलो इसको ब्रदर है यानी कि मेल है, ये भी बना लिया हमने। Now S is the son, ये इज होगा, S is the son of Q, S son है किसका, क्यू का। अब देखो क्यू आया, हाँ ये रहा क्यू, क्यू का सन कौन है, एस है, यानी कि ये मेल है, ठीक है, ये क्या है, मेल है, ध्यान रखना है। Now V is the wife of Q, V क्या है, वाइफ है किसकी, क्यू की, ठीक है, भी वाइफ है यानी कि ये दोनों क्या है, हस्बैंड वाइफ है, क्यू और भी क्या है, हस्बैंड वाइफ है, done. Now W is the father of V, अब भी के पापा कौन है, डब्ल्यू है, यहाँ पे मेल है ये, ठीक है, डब्ल्यू मेल के। क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, who is the father in law of Q, Q के फादर इन लॉ कौन है। तो देखो क्यू कहाँ है, यहाँ पे क्यू है, क्यू के फादर इन लॉ यानी कि देखो क्यू मेल है तो इसकी वाइफ के जो पापा होंगे वही तो हुए ना फादर इन लॉ। तो क्यू की वाइफ कौन है यहाँ पे, सी वी, और भी के पापा कौन है, डब्ल्यू, तो फादर इन लॉ कौन हो गए यहाँ पे, W. Option D is right here, ठीक है। तो ये इजी सा था थोड़ा, चलो अब इसको करो। Now see, P is the father of R, ये सेम वही क्वेश्चन है यहाँ पे, देखो फैमिली ट्री यही होगा, क्वेश्चन चेंज हो गया है यहाँ पे। क्वेश्चन क्या कह रहा है उसी का पार्ट मान लो आप, how is the S related to T, S क्या है, मतलब एस कौन है, है ना, एस का टी से क्या संबंध है ये पूछ रहा है ये। तो मैंने बताया था जिसके साथ रिलेटेड लगा होगा वो क्या होगा आपका आंसर होगा, ठीक है, यानी कि एस कौन है टी का, एस कौन है टी का, एस कौन है टी का। चलो अभी हमने आ, पीछे फैमिली ट्री बनाया था, देखो एस और टी में एस कौन है टी का, तो सी देखो टी, टी की मम्मी आर, मम्मी का भाई यानी कि मामा, और मामा का लड़का, मामा का लड़का तो सिंपल है ना, मामा का लड़का और लड़की को क्या फर्क पड़ता है, उसको अपन क्या कहेंगे, कजन। ऑप्शन डी राइट है यहाँ पे, कजन हो जाएगा आपका इसका आंसर, ठीक है।
चलो नाउ ये भी बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया, जिस जिस तरीके से अपन ने अभी एक आ, किया था पजल का, ये भी उसी तरीके से है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलो इसे करो, बहुत चीज़ सीखने को मिलेगा यदि इसे खुद से ड्रॉ करोगे तो बहुत ही हेल्पफुल होगा। Now see, seven family members A B C D E F, यानी कि सात फैमिली मेंबर्स हैं जी, ठीक है। They are two married couple. See इस तरीके का जो हिंट आपको दिया होता है ना कि दो मैरिड कपल हैं, एक है या फैमिली में इतने लोग हैं, this one is very important, इसे आपको इग्नोर नहीं करना है। ये एक तरह से इनडायरेक्टली क्लू होता है, आपके क्वेश्चंस में कोई भी मिसिंग होगा आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो इस क्लू, ये क्लू बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, इनको आपको क्या करना है, हमेशा मार्कआउट करके रखना है। Now see, A is the sister of B. चलो ड्रॉ करते हैं। ए क्या है, सिस्टर है, यानी कि ए फीमेल है, ए सिस्टर है किसकी, बी की। Done. Who is the maternal grandson of E? Who किसके लिए हो रहा है यहाँ पे, बी के लिए, ठीक है। तो बी कौन है, मैटरनल ग्रैंड सन है ई का। आप देखो बी ग्रैंड सन है, यानी कि बी तो मेल है, पोता है ना भाई, किसका, तो इसका भी कोई एक जनरेशन होगा। और यहाँ पे देखो अब क्या है, सी यहाँ पे ये वर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान देने वाली बात है। यहाँ पे मैटरनल एक वर्ड आ गया, दो वर्ड आते हैं एग्जाम्स में generally, maternal and paternal. Paternal upon by default use करते ही करते हैं, जैसे ग्रैंड सन का बात हो रहा था तो अपन क्या करते हैं यहाँ पे, मान लो ये बी है तो इसके पापा को बनाते हैं यहाँ पे, है ना, बी का कोई पापा मान लो ए, और ए के भी जो पापा होते हैं यही तो करते हैं, पापा के पापा को अपन दादा कहते हैं, ठीक है, ये बाय डिफॉल्ट लेते हैं। बट जैसे ही इसने यहाँ पे मेंशन कर दिया मैटरनल, अब रिश्ता मम्मी के साइड, सॉरी पापा के साइड से ना चल के अब रिलेशन जो है किसके साइड चलेगा, मम्मी के साइड। बी की जो मम्मी होंगी उसके जो पापा होंगे, इसके लिए ये ग्रैंडसन है, ठीक है। तो मैटरनल वर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। मैटरनल मीन्स रिलेशन अब किसके साइड से चलेगा, मम्मी के साइड से। यहाँ पे यदि पैटर्नल मेंशन होता तो रिलेशन किसकी साइड से चल रहा होता, आपके फादर के साइड से। ओके, सो मम्मी है, बी की मम्मी हो गई है यहाँ पे फीमेल, और इसके जो पापा होंगे यहाँ पे ग्रैंडसन है किसका, ई का, है ना, यानी कि इसके पापा ये हैं। अभी यहाँ पे मिसिंग है तो आप इसको ब्लैंक छोड़ दो, ये मेल है, ठीक है। चलो now the father of D has two maternal grandchildren. Father of D, देखो डी के पापा जो हैं उसके दो ग्रैंड चिल्ड्रन है। अब डी तो यहाँ पे है नहीं, आप एजम्पशन के साथ खेल सकते हो, बट थोड़ा सा पैसेंट रखो, आगे बढ़ते हैं। वैसे आप देखो यदि ग्रैंड चिल्ड्रन की बात कर रहा है ना, तो ग्रैंड चिल्ड्रन यहाँ पे है कौन, बी तो है। अभी ग्रैंड चिल्ड्रन का बात कर रहा है तो कहीं ना कहीं आपको लग नहीं रहा यहाँ पे डी होगा, क्योंकि इसने क्या कहा है, फादर ऑफ डी, डी के जो पापा ई हैं इसके दो ग्रैंड चिल्ड्रन हैं। तो देखो एक ग्रैंड चिल्ड्रन एक, ये एजम्पशन है, बट आपको अभी नहीं, थोड़ा पैसेंस रखना, आगे बढ़ते हैं। C, C is the sister in law of G. C कौन है? सिस्टर इन लॉ है जी का। अभी तो सी और जी दोनों ही नहीं है। अब देखो who is the father of A, कौन है फादर ए का? हु किसके लिए है? जी के लिए। तो G is the father of A, यानी कि ए के पापा कौन है? जी है। अब देखो ए के फादर है जी, क्लियर है? तो कहीं देखो ये दोनों भाई बहन है, ए और बी भाई बहन है, ये पापा हैं तो डेफिनेटली ये मम्मी होंगी ना, ये मम्मी होंगी तभी तो ये पापा है, यानी यहाँ पे हस्बैंड वाइफ का रिलेशन है, ठीक है, हस्बैंड वाइफ का रिलेशन है, क्लियर है। अब देखो ऊपर चलो एक स्टेटमेंट, तो क्या है, C is the sister in law of G. देखो जी की सिस्टर इन लॉ यानी जी मेल है तो इसके वाइफ की बहन जो होंगी कौन है? सी, ये फीमेल है, सिस्टर इन लॉ है, क्लियर हो गया ये ट्री। अब ये क्या कह रहा है, अब देखो यहाँ पे डी क्लियर है ना, डी होगा और कोई गुंजाइश नहीं है ना। डी के पिता यानी कि ई, इसकी ग्रैंड चिल्ड्रन है दो, तो यहाँ पे नाउ क्लियर है कि डी होगा, है ना। इस सेंटेंस को पढ़ लो, कहाँ पे गया, वेरी इज, हाँ, D has two maternal grand children, दो मैटरनल ग्रैंड चिल्ड्रन है, फादर ऑफ डी है ना, फादर ऑफ डी, तो डी के पापा ई, ई के दो ग्रैंड चिल्ड्रन है, नाउ डी इज क्लियर। अब इसने क्या कहा है, F is a female, F क्या है, फीमेल है। देखो कहाँ पे यूज करना है एफ का, इसने पहले ही बताया था दो मैरिड कपल है, एक मैरिड कपल तो आपको यहाँ पे दिख गया, ये वाला मैरिड कपल एक हो गया, दूसरा मैरिड कपल कहाँ हो सकते हैं, यहीं पे तो होगा ना, और कहीं गुंजाइश है नहीं है ना। ये दोनों भाई बहन है, ये हस्बैंड वाइफ है, ये तो इसकी बहन है, ये मैरिड ही नहीं है, या फिर होगी तो इसका कोई क्लू नहीं है। तो अब एक मैरिड कपल ई होगी, इसका कोई होगा जो इसकी वाइफ होगी, और जो बचा ही कौन है अब, एफ ही तो बचा है, और कौन बचा है, तो एफ इज अ फीमेल। दो, अब देखो अब ये ट्री बिल्कुल मैच कर जाएगा आपके स्टेटमेंट से, है ना। अब इसमें क्वेश्चन क्या कह रहा है ये, what is the relation between D and F. देखो डी कहाँ है और एफ कहाँ है, ढूंढो, where is D and F, तो डी यहाँ पे है और एफ आपका यहाँ पे है, और डी और एफ में क्या रिलेशन है, सिंपल सा है ना। देखो ऑप्शंस क्या है, F is the mother of D, F mummy है डी की, एफ मम्मी है डी की, तो क्लियर है ना, फर्स्ट ही ऑप्शन तो सही है। डी के पापा ये हो गए ई, और ई की वाइफ एफ, तो डी की मम्मी, पहला ही ऑप्शन है ना, एफ की मदर कौन है, D, option E is right here, ठीक है, आपको आगे चेक करने की जरूरत ही नहीं है। तो इस तरीके का क्वेश्चन भी एग्जाम में सीधा सीधा दिखता है, मैटर यही करता है, totally depends on family tree. Family tree बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सिर्फ आपको इसे ड्रॉ करना आना चाहिए। ओके चलो अब इसे करते हैं।
इस क्वेश्चन को करो, this one is also very important. बहुत चीज आपको सी-, मतलब इसके बाद आपको ना प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है, कोई भी क्वेश्चन उठा लो आप इजीली सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। चलो, A is the father of C and D. A क्या है? फादर है किसके? सी एंड डी के। तो इसको ड्रॉ करते हैं, यहाँ पे देखो ए फादर है यानी कि मेल है भाई, सॉरी यहाँ पे क्या है, ये ए मेल है, ओके ए मेल है, A is the father of C और डी। क्लियर हो गया? सी एंड डी का जेंडर क्लियर नहीं है यहाँ पे। C and E married couple, C and E married couple and they have only two daughter H and I. Okay, C और ई देखो, सी और ई मैरिड कपल है यानी सी की वाइफ जो भी है, अब हस्बैंड वाइफ तो यहाँ पे क्लियर है नहीं, बट सी का मैरिज किसके साथ हुआ है? मैरिज ई के साथ। अब इनके जो बच्चे हैं वो कौन दे रखे हैं? देखो only two daughter H and I, यानी कि ई और सी कपल हैं और इनके दो बेटियां हैं, सिर्फ दो फीमेल हैं, इनके बेटे नहीं है, यही दे रखा है ना टू डॉटर, यानी कौन कौन है भाई? एच है और आई है, क्लियर है? दो डॉटर है यानी कि ये फीमेल है। अब क्लियर इसमें ये मेंशन कर रखा है कि इसमें मेल नहीं है, इसका लड़का नहीं है, ठीक है। Now C is the brother of D, C brother है डी का, यानी कि अब सी मेल है, ये क्लियर है, सी मेल है, ब्रदर है ना डी का। अब सी मेल है तो ई ऑटोमेटिक क्या हो गई? फीमेल हो गई। क्यों? क्योंकि ये क्या है? हस्बैंड एंड वाइफ है, ठीक है, ये चीज क्लियर हो गया। Now G is the sister of F, G sister है किसकी? एफ की। अभी रुक जाते हैं क्योंकि जी और एफ का कोई रिलेशन नहीं दिया है। And daughter of P, C and से जुड़ा हुआ है तो ये डॉटर ऑफ पी किसके लिए होगा? जी के लिए, यानी जी डॉटर है पी की। अब देखो जी भी नहीं है, पी भी नहीं है, इसको भी रोक दो। Who is the mother of R, यहाँ पे आर भी नहीं है। And is the grandfather of K, आगे बढ़ो क्योंकि ये दिया नहीं हुआ अभी। Who is not the son of D and G, B is the mother in law of F, F भी नहीं है अपने पास। Who is the wife of D, आ गया, देखो डी यहाँ है ना, डी की वाइफ कौन है? हु का बात हो रहा है ना, तो हु किसके लिए यूज होता है? एफ। हु का रेफरेंस किसके लिए यहाँ पे? एफ के लिए, तो F is the wife of D, यानी कि एफ कौन है? डी की वाइफ है, यानी एफ फीमेल है। तो भाई अब क्लियर हो गया कि डी क्या है? मेल है, है ना, ये चीज तो क्लियर हो गया। यहाँ से देखो डी एंड वाइफ, एक तो हस्बैंड एंड वाइफ है और ई और सी जो है वो क्या है? हस्बैंड एंड वाइफ है, दो चीज क्लियर हो गया। चलो अब रिलेशन कहाँ पे अपन ने ब्रेक किया था? I think यहाँ पे है ना, C is the brother of D हो गया, G is the sister, G is the sister of F. अब देखो एफ की सिस्टर कौन है? जी है, यानी कि जी फीमेल है, done.
N is the grandfather of K, N grandfather है के के, अभी के नहीं आया, okay. Who is not the son of D and G. देखो अब के के लिए है, के बनाना है पहले आपको, के है तो हु के, हु किसके लिए यूज हो रहा है, के के लिए। K is not the son of D and G, K son नहीं है डी और जी का। देखो ध्यान से, के डी का सन नहीं है, ठीक है, अब डी का नहीं है तो एफ का भी नहीं होगा ना, ये हस्बैंड एंड वाइफ है। फिर जी का भी नहीं है तो यहाँ पे बचा ही कौन, इसका तो कोई आ, इसका यहाँ पे एक और कुछ मिसिंग है, पी, ये ये वाला लाइन नहीं बनाया अभी। D is the sister of F, D sorry G is the sister of F, G sister है एफ की एंड डॉटर ऑफ पी, यानी कि जी डॉटर है किसकी, पी की। ये क्लियर है, पी मेल है, नहीं पी का भी जेंडर क्लियर नहीं है, डॉटर है बस, ये क्लियर है, ठीक है। पी, एक सेकेंड, क्या कह रहा है ये, देखो डॉटर ऑफ पी कौन है एंड किसके लिए यूज हो रहा है, जी के लिए, तो G is the daughter of P, यानी कि पी आपका कहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, okay. Who is the mother of R, अब हु किसके लिए यूज होगा, पी के लिए। पी मदर है किसकी, आर की। अब देखो पी मदर है यानी पी फीमेल है, अब मदर है किसकी, आर की, तो देखो यहाँ पे आ जाएगा आपका आर, है ना। इसके बच्चे या तो आप ऐसे ड्रॉ कर लो या ऐसे ड्रॉ कर लो, बात बराबर ही है। तो पी मदर है किसकी, आर की, यानी पी का जेंडर क्लियर है, फीमेल है, आर का जेंडर यहाँ पे क्लियर नहीं है। अब चलो ये जो लाइन जिस पे अपन थे अभी, K who is not the son of D and G, यानी कि के किसका, डी का भी नहीं है तो एफ का भी नहीं होगा, और जी का भी नहीं है ये कह रहा है। और देखो सी बचा, सी का हो ही नहीं क्योंकि हस्बैंड एंड वाइफ है तो इस दोनों में से किसी का हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि ऊपर ही मेंशन है इसके सिर्फ दो ही डॉटर हैं, एच एंड आई, इसका कोई सन नहीं है तो यहाँ पे नहीं हो सकता। तो अब कौन बचा, सिर्फ आर ही तो बचा, सिर्फ आर ही तो बचा, तो इसका क्या है, के, के यहाँ पे आ गया, ठीक है। ये क्या है, सन है, यानी कि के मेल है। ये क्लियर हो गया। इसको मैं अलग कलर से कर देती हूँ यहाँ पे। के जो है ये क्या है, मेल है, ओके। ये ट्री बन गया अपना। Now B is the mother in law of F, B mother in law है किसकी, एफ की। तो अब देखो एफ फीमेल है यानी हस्बैंड, हस्बैंड की मम्मी यानी कि इसकी वाइफ हो गई है ना, इसकी वाइफ हो गई। ये क्लियर है। देखो मदर इन लॉ है किसकी, एफ की, तो देखो यहाँ से एफ, एफ के हस्बैंड डी, डी के पापा ए, ए की वाइफ एफ, ठीक है। मदर इन लॉ हो गई सास। Who F, who is the wife of D, F कौन है, जो वाइफ है डी की। डन, क्लियर हो गया। अब क्या कह रहा है ये आपसे, how many married couples are there in the family, इस फैमिली में कितने मैरिड कपल्स हैं, ठीक है, इस फैमिली में कितने मैरिड कपल्स हैं। एक यहाँ पे एन छूट गया ना, हाँ, N is the grandfather of K. अब देखो एन जो है ना वो ग्रैंड फादर है के का, के का ग्रैंडफादर एन है, तो देखो के की मम्मी आर हो गई, मम्मी या पापा जो भी हो। अब इसकी भी मम्मी ये है, है ना, ग्रैंड मदर हो गई, मतलब एक तरह से के के लिए देखो ये ग्रैंड मदर हो गई। अब जैसे ये ग्रैंड मदर है तो इसके जो हस्बैंड है वो कौन होंगे, ग्रैंड फादर, है ना, एन ग्रैंड फादर है के के, तो देख लो के का एक जनरेशन ये, इससे ऊपर इसके हस्बैंड एन। अब ये पूछ रहा है कि मैरिड कपल्स कितने हैं इस फैमिली में। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। देखो कितने मैरिड कपल हैं, वन टू थ्री और फोर। तो आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे, option A is right here. चार मैरिड कपल्स हैं जो इंफॉर्मेशन दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंग। ओके चलो अब इसको करो, इस क्वेश्चन को करते हैं। ये लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इसी पे बेस दो है, ये लास्ट क्वेश्चन है। Okay, K is the grand daughter of G, solve करो इसे। क्या कह रहा है ये, के ग्रैंड डॉटर है किसका, जी का। नाउ सी, के ग्रैंड डॉटर है यानी कि के फीमेल है, इसके ऊपर भी कोई होगा और इससे ऊपर एक जनरेशन है जो ग्रैंड डॉटर है किसका, जी का, यानी जी मेल है ऑब्वियसली। यहाँ पे क्लियर नहीं है कुछ भी, मम्मी के साइड से भी हो सकता है, पापा के साइड से भी हो सकता है। तो के ग्रैंड डॉटर है जी का, क्लियर। हु यानी हु किसके लिए यूज हो गया यहाँ पे, जी के लिए। G is married to N, G की शादी किससे हुई है, एन से हुई है, ये क्लियर हो गया। अब जी मेल है तो सॉरी ये एन क्या होगा, फीमेल हो जाएगा, है ना, जी मेल है तो एन फीमेल हो गया। सी अगर ग्रैंड डॉटर है ना तो यहाँ पे ये भी क्लियर नहीं है कि मेल है या फीमेल है ना। ग्रैंड डॉटर मम्मी के साइड से भी हो सकता है, पापा की साइड से भी हो सकता है, तो आप उससे भी बना लो या इससे भी बना लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा ज़्यादा वैसे, ठीक है। जी हस्बैंड एंड वाइफ है, यहाँ पे जी और एन जो है ये हस्बैंड एंड वाइफ है, ये क्लियर होगा। ओके नाउ देखो B is who is married to N, done. B is brother in law of G, B क्या है, ब्रदर इन लॉ है जी का। ओके यानी कि कोई जो हस्बैंड एंड वाइफ होंगे इसमें से मान लो एन का ये भाई है बी, बी क्या है, भाई है एन का, तभी तो हो जाएगा इसकी वाइफ एन और एन का भाई बी, ब्रदर इन लॉ हो गया। Now who has two daughters but no son, देखो जी के लिए बात हो रहा है, हु किसके लिए यूज हो रहा है, जी के लिए। जी के पास क्या है, दो डॉटर्स हैं, यानी जी की तो डॉटर्स ही हैं बट सन नहीं है। अब ये चीज़ क्लियर हो गया कि ये फीमेल है क्योंकि इसका लड़का है ही नहीं, तो एक ये है और एक कोई और भी मान लो इसकी कोई और फीमेल हो गई, मतलब कोई और बेटी है, जी की दो बेटियां हैं, बेटे नहीं है, ठीक है। C is cousin of E, C क्या है, कजन है ई का, ई अभी एंट्री नहीं हुआ तो इसको रोकते हैं, इस वाले सेंटेंस को जिसको नहीं अपन ने यूज किया उसको मार्क आउट कर लेते हैं, जी इसको नहीं यूज किया। And brother of K, and use हुआ है तो किसके लिए यूज हो रहा है, सी के लिए होगा। सी क्या है, ब्रदर है के का, अभी यहाँ पे ये भी नहीं है, ठीक है। F and L are son in law of N, हाँ देखो यहाँ से क्लू मिल जाएगा। एफ एंड एल क्या है? सन इन लॉ, यानी कि दामाद है किसका? एन का। अब देखो एन ये रहा ना, इसका एफ और एल, तो जाहिर सी देखो ये जब ये दोनों बेटियां हैं तो इसके जो हस्बैंड होंगे वही तो होंगे सन इन लॉ, है ना। इसका कोई हस्बैंड होगा वो हो गया सन इन लॉ। तो इसने क्या क्लियर किया है? एफ और एल क्या है? ब्रदर, सन इन लॉ है, है ना, ये मेल है, दो दामाद हो गए, ठीक है। L has two daughters, L की दो बेटियां हैं, ओके, एल की दो बेटियां हैं एंड वन सन है। अब देखो एल है, एल की दो बेटी मान लो, ये फीमेल हो गई, और क्या कह रहा है ये वन सन है, तो एक मेल भी मान लेते हैं, एल के तीन बच्चे हो गए, क्लियर है। Now F has one son, अब देखो एफ कहाँ इधर, एफ का भी एक सन है, ठीक है भाई, एफ का एक सन है मान लिया हमने, एंड वन डॉटर, ठीक है, F has one son and one daughter, यानी कि एक सन क्लियर है और एक डॉटर। तो देखो डॉटर बनाने की जरूरत नहीं है क्योंकि के फीमेल है और के आई की ये जो यहाँ पे है ये आई नहीं है बीच में, आ, वेट, ये एक मेंशन है, इसकी बेटी के है, तो एक लड़का हो गया और एक लड़की हो गई एफ के लिए, done. H and I are daughters of O. अब देखो यहाँ पे कोई ओ है जिसका एच एंड आई क्या है, डॉटर्स है। अब देखो ये कौन हो सकती है, ओ कहाँ पे आएगा इसमें, देखो एच एंड आई डॉटर है ओ की, तो सिंपल सी है ना, दो बेटियां होनी चाहिए। अब देखो दो बेटी, एक तो आपको यहाँ कहाँ पे दिख रहा है, दो बेटी चाहिए, तो देखो दो फीमेल तो एक यहाँ पे है एक यहाँ पे है, बट इसके मम्मी पापा तो जी और एन है, तो यहाँ पे गुंजाइश है नहीं, तो दो फीमेल एक यहाँ दिख रहा है और एक यहाँ दिख रहा है, तो यहाँ से एक क्लू मिल गया कि भाई यहाँ एच होगा और यहाँ क्या होगा आपका आई होगा, ठीक है। I think green नहीं दिख रहा है, वेट, यहाँ पे आपका एच हो जाएगा और यहाँ पे आपका आई हो जाएगा, done. H and I daughter है किसका, ओ का। अब देखो एल इसके पापा हैं तो ओ सिंपल सी बात है यहाँ पे आ गई है ना, ओ यहाँ पे आ गया, कौन हो गई ये, मम्मी हो गई इसकी, इसकी बेटी है ये दोनों, done. Now Z is also the member of the family, Z भी इस फैमिली में आ रहा, तो एक ही तो खाली बचा ये, यहाँ पे आप क्या, आपने क्या किया, जेड डाल दिया इस ट्री में, ठीक है, इसमें क्या किया आपने, जेड डाल दिया, ओके। चलो अब इसे सॉल्व करो, यहाँ पे क्या किया, जेड डाला था अभी हमने, वेट, ये जेड है यहाँ पे, ठीक है। चलो अब, अब क्या पूछ रहा है, ये बन गया अपना फैमिली ट्री पूरा। अब ये क्या पूछ रहा है, how is O related to C, O कौन है, ओ कैसे रिलेटेड है किससे, सी से। देखो वेयर is ओ, तो ओ ये रहा और सी। अब इसने क्या पूछा है, how is O related to C, अपना अभी भी दो ब्लैंक है ना, ओके सी।
यहाँ पे अपन ने लाइन मिसिंग किया था। C is cousin of E, C cousin है किसका, ई का। अब यहाँ पे C is cousin of E, तो यहाँ पे सिंपल है ना, सी यहाँ आ जाएगा और ई कहाँ आ जाएगा, यहाँ पे, क्योंकि ये दोनों भाई बहन है, कजन सिस्टर है, कजन ब्रदर है, ठीक है। तो ये हो गया सी और ई आ गया यहाँ पे, है ना, कजन हो गए। अब क्लियर है। अब पूछा है O related to C, O किस तरह रिलेटेड है सी के लिए, तो देखो सी की मम, ये पापा, ये मम्मी, मम्मी की बहन यानी कि मौसी, मम्मी की बहन यानी कि ये क्या हो गई, मौसी। ओ कौन हो गई, तो मौसी हो गई, यानी कि अंट, है ना। तो ऑप्शन बी अपना राइट होगा। अब इसी क्वेश्चन पे बेस्ड एक और क्वेश्चन है, यहाँ पे देख लो, how is H related to N, यानी कि वही फैमिली ट्री है, आपको यहाँ पे सॉल्व करना है। एच किस तरीके से रिलेटेड है एन से, यानी कि एच और एन में रिलेशन बताना है। सी वेयर इज एच, यहाँ पे एच है और एन कहाँ है, यहाँ देखो एच कौन है एन के लिए, तो यहाँ पे देखो ना एच के ये मम्मी पापा हो गए, मम्मी पापा के ये पापा हैं और ये कौन हो गई, एच कौन है एक्चुअल में पूछ रहा है ना, तो देखो ग्रैंड फादर और ग्रैंड डॉटर का रिलेशन आ गया ना। एन क्या है, एन इसकी नानी हो गई या दादी हो गई, क्यों, क्योंकि ये अपर जनरेशन है। देखो एच, एच के ये पापा, पापा के भी पापा और उनकी वाइफ ही है, तो ये एच जो है वो कौन हो गई, ग्रैंड डॉटर हो गई, है ना। ऑप्शन ए जो है अपना राइट होगा यहाँ पे, एच क्या हो गई, ग्रैंड डॉटर हो गई। तो ये था अपना पजल फॉर्म के क्वेश्चंस। अब अपन कोई नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे इंटरेस्टिंग सा। आई होप ये जो ट्रिक बताया और इस तरीके से आप लोग सॉल्व कर पाओ। कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। Okay, see you in next class.